हमारा चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारे चैनल द्वारा उपयोग में लाई गई सभी प्रकार की सामग्री जैसे फोटो, वीडियो और किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर या ऐप शैक्षिक उद्देश्य के लिए लाए गए हैं। ट्रेडिंग में बहुत जोखिम होता है। आपके किसी भी प्रकार के प्रॉफिट और लॉस के लिए आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। अगर आपकी उम्र अठारह से कम है तो कृपया आप किसी भी प्रकार के निवेश से दूर रहें। हम इस चैनल के माध्यम से केवल और केवल अपना ज्ञान आपके साथ साझा कर रहे हैं। अगर आप भी निवेश करने की सोच रहे हो तो अपनी सोच स्वयं करें। मैं इस चैनल के माध्यम से अपनी जानकारी आपके साथ साझा कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग अपने पैसे को ट्रेडिंग में बर्बाद कर चुके हैं। किसी भी प्रकार के प्रॉफिट और लॉस के लिए सिर्फ और सिर्फ आप जिम्मेदार होंगे। हमारा चैनल किसी भी प्रकार से आपको किसी भी ऐप या सॉफ्टवेयर को निवेश करने की सलाह नहीं देता है। आपको कहाँ निवेश करना है और कहाँ नहीं करना, ये पूरी जिम्मेदारी आपकी है।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब लोग ठीक हो गए। स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो ये जो कैंडल बन रही है इसको यहाँ पर ग्रीन बनना है, इसीलिए मैं यहाँ पर दो ट्रेड लगा रहा हूँ अप डायरेक्शन में। ये कैंडल यहाँ पर ग्रीन बनेगी दोस्तों, अगर ये नहीं बनेगी फिर भी मेरे ट्रेड यहाँ पर काफी अच्छे से विन होंगे। देखिए दोस्तों, तीस सेकंड हो चुके हैं, कैंडल यहाँ पर अभी तक रेड थी, ठीक है, लेकिन मुझे पता था कि यहाँ पर ये ग्रीन कैंडल बनेगी और ये बनना स्टार्ट कर चुकी है। अगर ये रेड भी बनती है तो भी मेरे ट्रेड यहाँ पर काफी अच्छे से विन हो जाएंगे, बिना किसी लॉस के, बिना किसी रीजन के। मैंने यहाँ पर ट्रेड लगा दिए। और ये होता है दोस्तों कैंडल रीडिंग पैटर्न, ठीक है। मात्र बीस सेकंड बाद ही मैंने पता लगा दिया, बीस सेकंड बाकी थे कि मैंने नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्ट कर दी। और आप देख सकते हो कितने तेज यहाँ पर ग्रीन कैंडल बन चुकी है, ठीक है। मैंने आपसे बोला था ग्रीन कैंडल बनेगी चाहे कितनी भी रेड बन ले। इसी तरह से मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ किस तरह से आप इस तरह से कैंडल्स को रीड कर कर प्रॉफिट कर सकते हो और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। दोनों ट्रेड्स का रिजल्ट आने में कुछ ही टाइम बाकी है, दोनों ट्रेड काफी अच्छे से लगे हुए हैं, रिजल्ट आकर मुझे प्रॉफिट ही देगा। ओके, कैंडल काफी नीचे आ चुकी है वैसे तो, लेकिन देखिए दोस्तों एक सेकंड का फर्क रह गया, मेरे ट्रेड यहाँ पर विन हो गए, कैंडल यहाँ पर डाउन आ चुकी है। अब दोस्तों ये तो देख सकते हो आप, कैंडल तो ग्रीन बनी, जो मैंने आपसे बोला था कैंडल ग्रीन बनी, लेकिन मेरी एंट्री यहाँ पर काफी काफी लेट लगी थी, क्योंकि मैं यहाँ पर कंफर्मेशन ले रहा था कि नीचे से नीचे मैं अपने ट्रेड्स लगा सकूं, क्योंकि कैंडल को यहाँ पर ग्रीन बनना है। अब क्यों बनना है दोस्तों, किस तरह से मैंने यहाँ पर पहचाना कि नेक्स्ट कैंडल ये ग्रीन ही बनने वाली है और मैं अपने ट्रेड्स अप डायरेक्शन में ही लगाऊं। यहाँ पर अगर आप होते तो डाउन के लिए ट्रेड लगाते, क्योंकि कैंडल यहाँ पर डाउन के डायरेक्शन में जा रही है। ओके, अब मैंने किस तरह से लगाया दोस्तों वो सभी बातें मैं इस वीडियो में आपके साथ कवर करूंगा, इसीलिए आप वीडियो में एंड तक बने रहें, बिना स्किप के वीडियो को देखें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आप अभी से लाइक कर सकते हो, क्योंकि बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव आपके लिए वीडियो होने वाली है, ठीक है। किसी भी रीजन से अगर ये कैंडल ग्रीन बनती है तो नेक्स्ट कैंडल रेड बन जाएगी, अगर नहीं बनती तो उसके बाद रेड कैंडल बन जाएगी। ओके, इसको ग्रीन बनने देते हैं, अगर ये ग्रीन नहीं बनती है तो नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर ग्रीन बन जाएगी, ठीक है। ये नहीं बनती है तो, लेकिन इसको ही बनना है, अगर ये नहीं बनी तो नेक्स्ट बनेगी, और इसके बाद रेड कैंडल को आना अगर ये ग्रीन बनती है तो, ठीक है। अब ये मुझे कैसे पता, चलिए उसको बाद में डिस्कस करेंगे। पहले मैं यहाँ पर अपना डाउन डायरेक्शन में ट्रेड लगा देता हूँ, ठीक है। मैंने पांच सौ रुपए से एक डाउन डायरेक्शन में ट्रेड लगा दिया, लेकिन एंट्री मेरी और भी अच्छी हो सकती थी, ठीक है। एंट्री मेरी और भी अच्छी हो सकती थी अगर यहाँ पर सेकंड कैंडल, ये जो कैंडल बन रही है ये भी ग्रीन बनती है तो मुझे क्या करना है दोस्तों, मार्टिंगल यूज करना है, फिर से डाउन डायरेक्शन में ट्रेड लगाऊंगा। ओके, ट्रेड तो मेरा यही विन हो जाएगा, मुझे पता है कि यहाँ पर ये कैंडल रेड ही बनेगी, लेकिन मैं आपको बताता हूँ किसी भी एरर की वजह से अगर ये कैंडल ग्रीन बनती है तो नेक्स्ट कैंडल इसके बाद रेड ही बनेगी। दो कैंडल्स ग्रीन बन जाती हैं तो उसके बाद एक कैंडल रेड जरूर आएगी, ठीक है, लेकिन इसको यहाँ पर रेड ही आना है। ओके, और आप देख सकते हो चाहे एंट्री मेरी कितनी भी गलत लगी हो, कैंडल यहाँ पर नीचे जाकर रेड ही बन रही है। ओके, लास्ट सेकंड के अंदर ये ग्रीन बनती है तो यहाँ पर नेक्स्ट कैंडल जरूर से रेड आएगी, हंड्रेड परसेंट चांस होंगे नेक्स्ट कैंडल के रेड आने के, ठीक है। इसीलिए बिल्कुल मैं घबरा नहीं रहा और आपको भी नहीं घबराना है, जो भी होगा आपके सामने होगा। ट्रेड आप देख सकते हो कुछ ही सेकंड के अंदर एक कैंडल ऊपर के साइड घूमी है। ओके, चलिए मेरा ट्रेड लॉस हो गया। अब मैं यहाँ पर दो ट्रेड लगा रहा हूँ डाउन डायरेक्शन में, ठीक है, दो ट्रेड लगा चुका हूँ डाउन डायरेक्शन में, क्योंकि मैंने आपसे बोला था वो कैंडल तो बीस सेकंड के अंदर ऊपर के साइड घूम गई, लेकिन ये कैंडल यहाँ पर हंड्रेड परसेंट रेड आएगी। चलिए इन ट्रेड्स का रिजल्ट देखते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आपको इस तरह से प्रेडिक्ट करना है नेक्स्ट कैंडल क्या बनेगी। जैसा कि आपने देखा दोनों ट्रेड मेरे विन हो गए। जो एरर कैंडल आई थी ग्रीन, उसकी वजह से जो मेरा एक ट्रेड लॉस हुआ था वो भी मेरा कवर हो गया और रेड कैंडल ही यहाँ पर काफी अच्छे से बनी। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगा अगर मेरी एंट्री लेट लगी होती तो मेरा ट्रेड यहाँ पर लॉस भी हो सकता था। जो यहाँ पर पहले हुआ वही सेम कंडीशन यहाँ पर रिपीट हुई, ठीक है। अब आप बोलोगे मुझे कैसे पता था यहाँ पर रेड कैंडल बनेगी, पहले नहीं बन पाई क्योंकि यहाँ पर एरर कैंडल इसको मैं मानता हूँ। ओके, आप इसके बेस पर इसी तरह से प्रॉफिट करोगे, आपको पता रहेगा कि नेक्स्ट कैंडल क्या बनेगी और आप अच्छा खासा पैसा इसके बेस पर कमा सकते हो, ठीक है। अब क्या पैटर्न है, किस तरह से आपको इसके बेस पर अप एंड डाउन के ट्रेड लगाने हैं, सभी बातें मैं आपके साथ कवर करता हूं। उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा मेरे वीआईपी सेशन का रिजल्ट। ये आप देख सकते हो कितने अच्छे से जितने भी भाइयों ने इसको ज्वाइन कर रखा है काफी अच्छा प्रॉफिट वो बना रहे हैं। इसको ज्वाइन कर कर आप भी पैसा कमा सकते हो मेरे कॉल पुट के सिग्नल्स को लेकर। लेकिन ये ग्रुप सिर्फ उनके लिए जो डेली अपनी पॉकेट मनी बनाना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि दोस्तों ऐसे लाखों कमा लोगे दिन का, ऐसा नहीं होता। डेली का अगर आप एक टारगेट रखोगे तो आपका अच्छा खासा पैसा आप मंथ के एंड में प्रॉफिट में ही क्लोज करोगे, ठीक है। अच्छा खासा पैसा बनाओगे, मंथ का एंड आपका प्रॉफिट में होगा। बस इस ग्रुप को आपको ज्वाइन करना है, ज्वाइनिंग बिल्कुल फ्री है। आप मुझे टेलीग्राम पर कॉन्टेक्ट कर सकते हो, मेरी टेलीग्राम आईडी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। अब वीडियो को कंटिन्यू करते दोस्तों, आपको बताता हूँ मैंने यहाँ पर कोई भी इंडिकेटर ऑसिलेटर यूज नहीं किया है, सिर्फ मैं यहाँ पर कैंडल्स को देखकर ही बता रहा हूँ कि नेक्स्ट कैंडल क्या बनेगी, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों, आपको भी सिखाता हूँ इस तरह से किस तरह से ट्रेड किया जाता है। देखिए आपको क्या देखना है, कैंडल्स को देखना है कि कितनी कैंडल्स के बाद कौन सी कैंडल आ रही है, ठीक है, बस इतना देखना है आपको। देखिए मैं यहाँ पर क्या देख रहा हूँ कि तीन रेड कैंडल्स भी बन जा रही है, उसके बाद तीन ग्रीन कैंडल्स भी बन जा रही है, फिर उसके बाद क्या देख रहा हूँ दो रेड कैंडल्स के बाद ग्रीन कैंडल आ रही है, एक रेड कैंडल के बाद ग्रीन कैंडल आ रही है, दो रेड कैंडल के बाद ग्रीन कैंडल आ रही है, ठीक है, एक सिंगल रेड कैंडल के बाद ग्रीन कैंडल आ रही है, उसके बाद सिंगल के बाद ग्रीन कैंडल आई है, उसके बाद तीन रेड कैंडल्स के बाद ग्रीन कैंडल आई है। ओके, तो अब यहाँ पर ही मैंने क्या देखा कि कितनी बार रिपीट हुआ आप खुद देखिए, first time, second, third, fourth, fifth, ठीक है, पांच बार जब एक सिंगल ग्रीन कैंडल बनी उसके बाद क्या देखने के लिए मिला आपको, रेड कैंडल। ओके, रीड करना सीखिए दोस्तों कैंडल्स को। जब तक यहाँ पर पांच बार ग्रीन कैंडल बनी उसके बाद क्या कैंडल बनी, रेड कैंडल। तो मैंने वही देखा, ग्रीन कैंडल बनी, नेक्स्ट पर मैंने डाउन का ट्रेड लगाया। ओके, फिर से मैंने वही चीज देखी जो यहाँ पर ग्रीन कैंडल बन चुकी थी कि यहाँ पर नेक्स्ट कैंडल रेड बनी, क्योंकि सिंगल ग्रीन कैंडल के बाद रेड कैंडल आ रही है, लेकिन मुझे पता था दो कैंडल्स भी बन सकती है क्योंकि यहाँ पर पहले बन चुकी है, ठीक है, दो कैंडल्स भी बन चुकी है, तो इस वजह से यहाँ पर फिर से मैंने डाउन का ट्रेड किया। चलिए मैं आपको चार्ट चेंज कर कर दिखा देता हूँ, किसी और चार्ट पर ये पैटर्न बन रहा हो उसके बेस पर हम ट्रेड कर सके, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पर दो रेड कैंडल बन सकती है, उसके बाद ग्रीन कैंडल आ रही है, ठीक है, एक कैंडल भी बन सकती है, तो अभी दो कैंडल यहाँ पर रेड बन चुकी है। ओके, तो नेक्स्ट कैंडल क्या बनेगी दोस्तों, जाहिर सी बात है ग्रीन ही बनेगी, इसलिए मैं यहाँ पर अप डायरेक्शन में ट्रेड लगा रहा हूँ, दो ट्रेड में लगा रहा हूँ, ठीक है, दो ट्रेड में लगा चुका हूँ अप डायरेक्शन में, और काफी अच्छे से यहाँ पर ग्रीन कैंडल आ जाएगी, ये श्योरिटी है। अगर नहीं आती है तीसरे टाइम यहाँ पर रेड कैंडल बनती है तो उसके बाद हंड्रेड परसेंट ग्रीन कैंडल आएगी, ये बात आप याद रखना। अगर यहाँ पर तीसरी कैंडल भी क्या बनती है दोस्तों, रेड बनती है, तो उसके बाद यहाँ पर ग्रीन कैंडल ही आएगी, ये कंफर्म है, क्योंकि जब भी आप देखोगे यहाँ पर दो या तीन बन सकती है, ठीक है, तीन बन सकती है, कि तीन से ज्यादा बनेगी तो आपका ट्रेड यहाँ पर लॉस ज्यादा होगा और फिर पैटर्न यहाँ पर काम नहीं करेगा। आप देख सकते हो कैंडल यहाँ पर टोटल ऊपर घूम चुकी है, मैंने आपको चार्ट चेंज कर कर दिखाया, वहां पर कोई कंफर्मेशन मिल नहीं रही थी। यहाँ पर देखिए जो भी मैंने ट्रेड लगाई काफी अच्छे से विन हो गए, और इसी तरह से आप भी पैसा कमा सकते हो, एक कैंडल या दो कैंडल बन सकती है। अब क्या होगा दोस्तों, आपने देखा सिंगल रेड कैंडल के बाद ग्रीन कैंडल, इसके बाद देखिए यहाँ पर रेड कैंडल है, उसके बाद आपने आपका ट्रेड लिया, आपका लॉस हो गया क्योंकि रेड कैंडल बन गई, तो आप और ज्यादा श्योर हो जाओ क्योंकि दो कैंडल्स के बाद ही यहाँ पर ग्रीन कैंडल आ रही है। यहाँ पर देखिए दो कैंडल बनी, उसके बाद ही ग्रीन कैंडल आ गई, तो यहाँ पर सेम पैटर्न रिपीट हुआ, दो रेड कैंडल बनी, ग्रीन कैंडल कितनी बड़ी बन चुकी है, डीपली कैंडल। ये पैटर्न किसी ने आपको अभी तक यूट्यूब पर नहीं बताया है, बस इतना याद रखना, इसके ऊपर डिपेंड मत होना, थोड़ा बहुत मार्केट का ट्रेंड भी देखना और पैटर्न फेल भी होंगे क्योंकि बार बार रिपीट होते हुए आते हैं, ठीक है, हमेशा कोई पैटर्न काम नहीं करता। आप देख सकते हो कितने बार ये रिपीट होते आ रहा है, तो फेल होने का टाइम भी हो सकता है क्योंकि आप देखोगे बार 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 जहां भी देखोगे आप दो कैंडल्स के बाद ग्रीन कैंडल्स आ रही है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो एक रेड कैंडल के बाद सेकंड कैंडल भी रेड बन रही है, जिस तरह से आप देखोगे, ठीक है। पैटर्न फेल भी होंगे क्योंकि काफी टाइम से, घंटों से, तो दोस्तों आप देख सकते हो ये पैटर्न घंटों से यहाँ पर काम कर रहा है और अभी के टाइम भी यहाँ पर वर्क किया है, ठीक है। हमेशा वर्क नहीं करेगा, कभी पैटर्न चेंज होगा, ट्रेंड चेंज होगा, तब आप लॉस कर सकते हो। तो आपको ध्यान रखना होगा इस चीज को, आप यहाँ पर ज्यादा रिस्क ना लें। अब रिस्क से आप कैसे बचोगे, सबसे पहले आप इसके बेस पर डेमो पर प्रैक्टिस करें अच्छे से, डेमो पर आप कंफर्मेशन हो लेगा अच्छे से, इसके बेस पर आठ से दस ट्रेड लगाकर विन कर कर देखिए आप, जब आपके दस में से आठ से सात ट्रेड विन हो जाए तब आप यहाँ पर लाइव अकाउंट यूज कीजिए, ओके। फिर आप कंफर्मेशन लीजिए और ट्रेड कीजिए। हालांकि इसके ऊपर डिपेंड मत कीजिए, आप कुछ ना कुछ इंडिकेटर ऑसिलेटर यूज कीजिए या फिर कोई ना कोई और पैटर्न भी यूज कीजिए, मार्केट के ट्रेंड को देखिए, बहुत कुछ आप एनालाइज कर कर ट्रेड करोगे। बाकी दोस्तों मार्केट को बिना एनालाइज किए आपको अगर प्रॉफिट करना तो आप मेरा वीआईपी ग्रुप जरूर ज्वाइन करें। मुझसे कॉन्टेक्ट करने के लिए मेरी टेलीग्राम आईडी की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस वीडियो में आपके लिए इतना ही था। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.